श्री गुरुए नमस्कार मैं सूरेज मिस्रा आप लोगों का एश्टो गुरु एश्टो तक पर बहुत बहुत श्वागत करता हूं यह आज तक का एश्टो तक विशेश प्रोग्राम आपके पास धर्म एभम जोति से जुरी विशेश जानकारियों को लेके आता है जी हां ह हम बात कर रहे हैं अनंत चतुरदर्शी के बारे में आज इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा किस दिन अनंत चतुरदर्शी होता है और फिर इसकी कथा क्या है और अनंत चतुरदर्शी करने का फल क्या मिलता है क्या पढ़ना मिलता है यह जानना आपके लिया वसक्त मैं मैं इंची सभी चर्चाओं करूंगा सबसे पहले मैं महुर्त की बारे में बात करता हूं इनद्लिस अनंत चतुर्दशी किस दिन मनाया जाएं तो अनंत चतुर्दसी भादोमाश के सु Aunty के चतुर्दसी है चुकि तिथी यहां आफ प्राता कालिनन नौ बजे तक क्हा है प्रन्तु यह पूरे दिन इसका मान होगा प्रन्तु अन्य अन्य जगऊँपर अक्षांस-देशांतरों के कर दाधाली के आंतर होने से चतुर दसी कहीं 69 बजे तक तो कहीं 10 बजे तक, और मतलब अन्न आन्न पर अन्न तरीके से कहीं कौने 10 मकर इसी के लगबग हर अच्छा अंध्यसांत्रों पर थोड़ा बहुत का इंतर आएगा इसी के लगबग चतुरजशी ती थी है प्राता कालिन जब इसको धारन कर लें तो बहुत उत्तम रहेगा क्योंकि प्राता कालिन महुर्त सबसे उत्तम महुर्त है अब हम इसके कथा के बारे में आपको बताते हैं देखिए अनंत चतुरजश का प्रारंभ का साक्ष हमें महाभारत में मिलता है महाभारत में जब पांडव रचत किर्णा अर्था जुए में सब कुछ हार जाते हैं तो उन्हें पाने के लिए भगवान सर्कृष्ण युदिश्शिट से कहते हैं कि आप ये अनंत चतुरजशी भादव मास की जो चतुरजशी है सुकल पक्ष की इसके दिन आप अनंत की पूजा करें अनंत जिसका अन्त नहीं अर्थात नारायन वो सौ परिबार इनकी पूजा करते हैं और अपने दाहिने हाथ में चौधा गाठ से गठित बना हुआ धागा अपने हाथ में बानते हैं इसकी कथा भगबान सरक्रिष्ण युदिश्चिर को बताते हैं कि एक समय की बात है एक सुमंत नाम का ब्रहमन था और उसकी कन्या बहुत सुंदर्जी थी उसका नाम सुसीला था इसकी मा कुछी समय के बाद जब थोड़ी बड़ी होती है तो मां गुजर जाती है सुसीले की फिर सुमंत दूश्रे साधी करते हैं विवा करती है वो जो आती है वही करकसी होती है पिर सुसीले की साधी भी सुसीला की हो जाती है और सुसीला की जो साधी होती है और इसी कॉंड से होती है और यह कॉंड रिसी को अनंत का एक तरीके के स्राब मिला कि कॉंड रिसी जा रहे थे और रास्ते में अनंत पड़ा दिखा कॉंड रिसी ने उस अनंत को उठाकर अगणी में जला दिया था इसके कारण उन्हें अत्यधि दरिरता का भोग करना पड़ा और दरिरता की सीमा जब वो क्रॉस कर गए तो एक दिन प्रभू से पूछे कि क्या हुआ तो प्रभू बताते हैं कि देख तुम्हें तुमने अनंत को अगणी में डाल दिया तु इसका ब्रतकर तु इसके स्राप से मुक्तो हो जाएगा और वो करता है उसे धन्य धानने की पूर्णा प्राप्ती होती है उसके वंस में ब्रदी हो जाती है तो मैं आप लोगों कहूंगा कि अनंत यह चव्दा गाठ का जो अनंत है इसके धारन करने से व्यक्ति की बाठिक अवस्था बहुत प्रबल हो जाती है वह स्माज में प्रतिष्ठा के प्राप्ति करता है तथा द्रगायू की अवस्था भी होती है, आयू में भिर्दी ही होती है, आरुग्यता भी बढ़ती है और युधिष्ठिर ने जब यहां प्रत किया था तो वो अपना जो संपत्ति अपनी पूरी, संपत्ति पूरा राज्य जो खोद ये थे चल से जिस कौड़ब ने जीत लिया था, उसे वो पुना प्राप्त कर लेते हैं और कौड़बों पर बिजया प्राप्त कर एक योग्य राजा भी बनते हैं तो आप लोग अनंद्चतुरदसी की महत्ता, अनंद्चतुरदसी की कथा और इसको करने का बरत सरलुपा है, आप दूद, हल्दी, इत्यादी मिला दें पंचोब चार से या सड़ो सोब चार से पूजन करके उसमें मंथन करें और पुना मंथन करके उसे अपने दाइने हाथ में धारन कर लें नारायन आप लोगों का कल्यान करेंगे आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद, साधुबाद, नमपार्वति पते, नमशकार